पिधंपुर की नगरपाली का द्वारा आज महाराणा प्रताप पसिस्टेंट पर 14 नौ निर्मित दुकानों की चाबी व्यापारियों को सोफी गई नगरपाली का अध्यक्ष प्रतेदी सुरेश पतेल ने बताया कि पूर में विशेश खेत्र विकास प्रादीकरन द्वारा आवंटित की गई चाउदा दुकानों पर उस समय संकट खड़ा हो गया था जब विशु बेंक द्वारा शेहर के व्यस्तम आईसर चोराहे को अपने मत से सुंदरी करण के लिए नगरपाली का सी लिया गया करीब 25 वर्षों से अपना व्यापार कर रहे व्यापारियों के सामने रोजगार का संकट खड़ा हो गया व्यापारी अपनी समस्या को लेकर नगरपाली का से लेकर कलेक्टर कार्याले तक चक्कर काटने के बाद माननी उच्ची नियाले की शरण में पहुचे एकोर्टे के आदेश के बाद नगरपालिका वे व्यापारियों के बीच कुछ दोर की बातचीत के बाद आज सभी 14 व्यापारियों को बसिस्टेंट के प्रांगर्ण में बनी दुकानों का आवंटन कर दिया गया। एक्ष मुख्य नगरपालिका अधिकारी से सामन जस्य बना कर हमें आज दुकानों की चाबी सो पी गई है। के अंदर हमने निन्ने लिया कि यह 14 लोगों को यहां पर सिफ्ट किया जाए बस इस्टेंट पर और इन 14 भाईयों को रोजी रुजगार से लगाया। यह 15 अगस्त के उपलक्ष में इनको पहने से करके दे दिया है। आपका नाम सुरेश पठल अध्यक्त प्रतिनी थी। जो काफी समय से जो 14 दुकाने जो रोड पर आइसर चुराय पर लगी हुई थी। काफी वर्सों से परिशान हो रहे थे। तो नगरपाली का परिश्ट जैसे ही कांग्रेस की बनी। यह लोग कांग्रेस परिश्ट के पास आए, मेरे पास आए। हम लोगों ने प्रियास करकर जो कांग्रेस की हमेशा और हमारे पूरु मुख्यमंदरी कमलनाज जी की प्रदेशत देख जी की हमेशा मंसा रेती है कि उन्हें रोजगार लगाएं और रोजगार दें। उसी उप्लक्स में हम लोगों ने यहां हमारी नगरपाली का ने कांग्रेश की पार्टी ने यहां उनको दुकाने आवंट्रित करी में पूरी परीशत का आपके माध्यम से उनको धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने इतना सहरानी काम किया उसके लिए बधाई के पात उसके लिए पुल्दीशिक बंदेला अगरे बुल्दीशिक बंदेला